Hello everyone, welcome back to NET JRFMIND. Friends, आज हम कवर करने वाले हैं आपके Paper 1 के लिए यूनिट 4। यूनिट 4 रिलेटेड है आपकी कम्युनिकेशन से। तो कम्युनिकेशन में आज हम देखने वाले हैं कम्युनिकेशन क्या होता है, कम्युनिकेशन की विशेषताएं क्या होती हैं, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या होता है, फिर हम देखेंगे कम्युनिकेशन के टाइप, कितने प्रकार का कम्युनिकेशन होता है, Verbal Communication क्या होता है और आपका Non Verbal Communication क्या होता है। तो आज की क्लास में आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं फ्रेंड्स, लेकिन इससे पहले आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, NETJRFMIND आपके जून 2023 के एग्जाम के लिए एक प्रॉपर कोर्स लॉन्च कर रहा है, Paper 1 और Paper 2 दोनों के लिए, ठीक है। चलिए देखते हैं इस कोर्स की आखिर क्या विशेषताएं हैं, आपको इस कोर्स में क्या सब मिलने वाला है। देखिए, Paper 1 और Paper 2 के लिए हम दोनों कोर्स को लॉन्च कर रहे हैं। आपका दो महीने का, आपके पास सिर्फ अभी दो महीने का टाइम बचा हुआ है, 2 मंथ में। ऐसे में कंटेंट और सही तरीके से पढ़ना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। तो फ्रेंड्स, हम इन दो महीनों के अंदर आपके जून 2023 के एग्जाम से पहले आपके दोनों पेपर का फुल सिलेबस यहाँ पर कवर करके देंगे टॉपिक वाइज, ठीक है। इसके साथ में आपको पीडीएफ नोट्स भी दिया जाएगा हर टॉपिक का। दूसरा, आपके साथ में डेली Current Affairs को लाइव आकर डिस्कस किया जाएगा। तीसरा, आपको डेली पीवाईक्यू बेसिस पर प्रैक्टिस टेस्ट करने के लिए दिए जाएँगे, ठीक है, आपसे डेली प्रैक्टिस टेस्ट करवाए जाएँगे। चौथा, आपके साथ जितना भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है, ठीक है, 20 से 25 सालों का आपके साथ जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे, वो भी टॉपिक वाइज, ठीक है। लास्ट में आपके साथ आपको जो है 5 फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे, ठीक है। तो आपको 5 फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे लगाने के लिए। तो ये सब आपको इस कोर्स में मिलने वाला है फ्रेंड्स। तो मैं आपको बता दूं कि सीट जो है काफ़ी लिमिटेड है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि Paper 1 के लिए यहाँ पर 50 सीट्स बची हुई हैं बस। और जो भी स्टूडेंट सबसे पहले इस कोर्स को परचेस करता है, देखिए Paper 1 के लिए रियल फीस थी आपकी 599 यानी कि 599, ठीक है। लेकिन जो भी स्टूडेंट पहले इस कोर्स को परचेस करता है वो Paper 1 का कोर्स सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपये में खरीद सकता है, ठीक है। ऐसे ही Paper 2 है, Paper 2 में आपकी सिर्फ 25 सीट्स बची हुई हैं, 25 सीट्स। तो ये कोर्स था आपका नौ सौ निन्यानवे रुपये का, लेकिन जो भी स्टूडेंट इस कोर्स को पहले खरीदता है Paper 2, Paper 2 हम पॉलिटिकल Science आपका कराएँगे, ठीक है। तो पॉलिटिकल Science के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, Paper 2 का कोर्स पॉलिटिकल Science के लिए आपको पड़ेगा 599 यानी कि पाँच सौ निन्यानवे रुपये का आपको ये कोर्स पड़ेगा, जो भी इस कोर्स को पहले लेगा। तो सीट लिमिटेड है, आप प्लीज़ जल्दी से संपर्क करें, ठीक है। तो देख सकते हैं पहले 25 स्टूडेंट्स के लिए जो है 50% डिस्काउंट यहाँ पर दिया जाएगा। तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं किसी भी प्रकार की इंक्वायरी, और अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, या हमें टेलीग्राम पर जाकर इस आईडी पर जाकर आप हमें मैसेज कर सकते हैं। आप हमें जीमेल भी कर सकते हैं netjrfmind@gmail.com पर, ठीक है। आप हमें इस नंबर पर डायरेक्ट कॉल कीजिए, आपसे बात की जाएगी। तो आप किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन या इंक्वायरी के लिए इस नंबर पर कॉल जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज की क्लास।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप समझिए यहाँ पर कि कम्युनिकेशन आखिर क्या होता है। तो बेसिकली अगर आप आसान भाषा में समझे तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर कोई दो लोग हैं, ठीक है, ये आपस में बातचीत कर रहे हैं, तो इसी को ही आपका कम्युनिकेशन कहा जाता है। तो आप देखिए ये दो लोग हैं, दो व्यक्ति हैं यहाँ पर, ठीक है, ये व्यक्ति कुछ इन्फॉर्मेशन जो है इस व्यक्ति को दे रहा है, तो सेंड कर रहा है, ठीक है, और ये व्यक्ति क्या कर रहा है, इस इंफॉर्मेशन को रिसीव कर रहा है। तो ये सेंडर है और ये क्या है, रिसीवर है, ठीक है। यहाँ से कुछ इंफॉर्मेशन सेंड की जा रही है और ये दूसरा व्यक्ति इस इंफॉर्मेशन को यहाँ पर रिसीव कर रहा है। तो बेसिकली आप देख सकते हैं कि कम्युनिकेशन क्या होता है। तो फ्रेंड्स, कम्युनिकेशन में दो या उससे ज़्यादा लोगों के बीच में इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन का प्रवाह होता है, ठीक है, इंफॉर्मेशन को भेजा और रिसीव किया जाता है। तो आपको समझ आ गया होगा कि बेसिकली कम्युनिकेशन क्या होता है। तो आप आसान, आसानी भाषा में बोल सकते हैं कि दो या दो से ज़्यादा लोगों के बीच में किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन का, ठीक है, इंफॉर्मेशन को भेजना और उसको रिसीव करना ही आपका क्या कहलाता है, कम्युनिकेशन कहलाता है, ठीक है। Sending and receiving information between two or more people, ठीक है। यहाँ पर बेसिकली क्या होता है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़ होता है, यानी कि हम यहाँ पर जब आपस में बातचीत करते हैं तो हम विचारों का आदान प्रदान करते हैं, ठीक है। इसके विचार इस व्यक्ति के पास आते हैं और इसके विचार इस व्यक्ति के पास आते हैं। तो ये क्या हो रहा है, ये एक्सचेंज ऑफ आइडियाज हो रहा है, ठीक है, बिटवीन टू पीपल। यहाँ पर सिर्फ दो लोगों की हम बात कर रहे हैं, तो ये दो लोगों के बीच भी हो सकता है और दो से ज़्यादा लोगों के बीच भी ये प्रवाह हो सकता है, ठीक है। तो आपको याद रखनी है कि कम्युनिकेशन के अंदर इंफॉर्मेशन का एक जगह से दूसरे जगह पर जाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, आइडियाज़ का एक्सचेंज होना ज़रूरी होता है। और फ्रेंड्स, जो कम्युनिकेशन होता है आप कह सकते हैं कि ये कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस होता है, ठीक है। कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस कैसे होता है, सपोज कीजिए ये दो व्यक्ति हैं, इस व्यक्ति ने कुछ बात कही, ठीक है, और दूसरे ने सुनी, ठीक है, तो दूसरा भी कुछ बोलेगा, फिर इसने इसकी सुनी, फिर ये बोलेगा, तो ये कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस होगा। ये किसी टॉपिक पर बात कर सकते हैं, किसी भी चीज़ पर ये बात कर सकते हैं। तो कम्युनिकेशन क्या होता है, एक लगातार बातचीत कर, करना होता है, ठीक है, कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस होता है। चौथा है आपका एंटीसिपेटरी एक्साइटमेंट। देखिए ये क्या होता है फ्रेंड्स, इसका मतलब ये है, सपोज कीजिए ये आपके टीचर हैं, ठीक है, और ये स्टूडेंट्स हैं, तो टीचर स्टूडेंट्स को पढ़ा रही है लगातार काफ़ी देर से, ठीक है, और इस स्टूडेंट क्या है, वो निष्क्रिय हुए बैठे हुए हैं, कोई भी रिस्पॉन्स टीचर को नहीं दे रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे में क्या हो जाएगा, जो स्टूडेंट्स हैं उनका जो एंटीसिपेटरी एक्साइटमेंट है, इसका मतलब होता है आपका, अ, उस कन्वर्सेशन में पार्टिसिपेट करना, ठीक है, किसी भी प्रकार की कन्वर्सेशन हो रही है आपका उसमें पार्टिसिपेट करना, आपका कुछ बोलना, ठीक है, वही आपका एंटीसिपेटरी एक्साइटमेंट कहलाता है। सपोज कीजिए अभी मैं आपकी क्लास ले रही हूँ, ठीक है, क्लास के बाद मैं आपको बोलूँगी कि प्लीज़ स्टूडेंट्स आप जो है कमेंट किया कीजिए ताकि हमें पता चल पाए और हम अपने इस इनिशिएटिव को और बेटर बना पाएँ, ठीक है। तो मैंने आपको बोला, लेकिन आप में से कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो क्लास देख लेते हैं लेकिन कमेंट नहीं करते, ठीक है। तो वो क्या हो जाता है, वो एक तरीके से जो है एक्टिव नहीं है, ठीक है, वो अपनी बात नहीं कह रहे हैं। लेकिन आप में से कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो हमेशा कमेंट करते हैं, ठीक है, कमेंट में बताते हैं कि क्लास अच्छी थी या फिर ये चीज़ होना चाहिए, ठीक है। तो जब आप कमेंट करते हैं और अपनी टीचर से जो है पार्टिसिपेट करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं एक तरीके से, तो फ्रेंड्स ये कहलाता है आपका एंटिसिपेटरी एक्साइटमेंट। इट मीन्स कि आप भी क्लास को लेकर एक्साइटेड होते हैं, आपको भी पढ़ने में मजा आता है, ये आपका एंटिसिपेटरी एक्साइटमेंट कहलाता है, ठीक है। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। तो यहाँ पर हमने समझा कि कम्युनिकेशन बेसिकली क्या होता है। चलिए आगे देखते हैं। अब हम बात करेंगे इफेक्टिव कम्युनिकेशन की। तो अभी तक सिर्फ हमने कम्युनिकेशन की बात की कि कम्युनिकेशन क्या होता था, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या होता है, ठीक है, तो इफेक्टिव इफेक्टिव कम्युनिकेशन का मतलब होता है प्रभावी संचार, ठीक है। हिंदी में अगर बोलें तो इसको बोलते हैं प्रभावी संचार, ठीक है। तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या होता है फ्रेंड्स? इफेक्टिव कम्युनिकेशन वो होता है जहां पर सेंटेंस में कंप्लीटनेस पाई जाती है, ठीक है। कंप्लीटनेस का क्या मतलब है? सपोज कीजिए ये दो व्यक्ति हैं, ठीक है, ये व्यक्ति इस व्यक्ति से कुछ बात कह रहा है, ठीक है, और ये क्या बोल रहा है, ये आधा अधूरा सेंटेंस बोल रहा है, ऐसे बोल रहा है कि इस व्यक्ति को इसकी बात कुछ भी समझ नहीं आ रही है। क्यों? क्योंकि ये आधा अधूरा सेंटेंस बोल रहा है, ठीक है। तो इसकी बातों में क्या नहीं है, कंप्लीटनेस नहीं है। अगर इसकी बातों में कंप्लीटनेस होती तो ये इफेक्टिव कम्युनिकेशन कहलाता। इसको ये चीज़ें समझ आनी चाहिए, आखिर ये व्यक्ति क्या बोल रहा है, ये दूसरे व्यक्ति को समझ भी आना ज़रूरी है, ठीक है। तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन का फर्स्ट फीचर क्या होता है, फर्स्ट करेक्टरिस्टिक्स क्या है, कंप्लीटनेस, ठीक है। आपकी बातों में एक कंप्लीटनेस होना बहुत ज़रूरी है, दूसरे को समझ आना ज़रूरी है। दूसरा है करेक्टनेस, आपकी बातों का सही होना भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है, एक्यूरेट बोलना बहुत ज़रूरी है। तो कंप्लीटनेस होनी चाहिए इफेक्टिव कम्युनिकेशन में, करेक्टनेस होना ज़रूरी है। तीसरा क्लैरिटी, आप जो बोल रहे हैं उसमें क्लैरिटी का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आप बिल्कुल सिंपल साफ साफ बोलिए कि आप क्या बोलना चाहते हैं, ठीक है, इसे बोलते हैं क्लैरिटी। चौथा है कॉन्साइसनेस। तो कॉन्साइसनेस का मतलब होता है फ्रेंड्स कि आपको सपोज कीजिए एक बात कहनी है, ठीक है, तो एक तो तरीका है आपने बहुत लंबी चौड़ी कहानी बनाई, ठीक है, और तब उस बात को लास्ट में कहा। लेकिन एक तरीका है आप बहुत ही कॉन्साइज वे में, बहुत ही छोटे वे में, ठीक है, अपनी बात को कह देते हैं और दूसरे को वो समझ भी आ जाती है। तो ये कहलाता है आपका कंसाइसनेस, ठीक है। तो कम्युनिकेशन इफेक्टिव आपका तब होगा जब आप सोल्ट में, सिंपल वे में अपनी बात को कह देते हैं, ठीक है, और दूसरे को वो चीज़ समझ भी आ जाती है। पांचवा है अंडरस्टैंडिंग। अंडरस्टैंडिंग का होना इफेक्टिव कम्युनिकेशन में बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसका मतलब यही है कि दूसरे व्यक्ति को आप क्या बोल रहे हैं वो चीज़ समझ में आना ज़रूरी है। देखिए छठा जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, यहाँ पर बच्चे अक्सर जो है मिस कर देते हैं इस पॉइंट को, ठीक है। तो आप समझिए आखिर ये क्या है। देखिए छठा पॉइंट है आपका इफेक्टिव लिसनिंग, ठीक है। ये क्या होता है, आपसे मैंने बात की आ, कि दो व्यक्तियों के बीच की, देखिए ये देखिए, यहाँ पर एक टीचर है और यहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट बैठे हुए हैं, ठीक है। टीचर जो है पढ़ा रही है स्टूडेंट्स को। तो फ्रेंड्स, इफेक्टिव कम्युनिकेशन आपका तब होगा जब स्टूडेंट, ठीक है, इफेक्टिव तरीके से अपने टीचर की बात सुन रहे हैं, एक्टिव होकर बात सुन रहे हैं। टीचर तो लगातार पढ़ा रही है, अगर बच्चा सुने ही ना, ठीक है, बच्चे का ध्यान इधर उधर भटक रहा हो तो क्या होगा, क्योंकि बच्चा तो सुन ही नहीं रहा है कि टीचर पढ़ा क्या रही है, ठीक है। तो यह क्या यहाँ पर इफेक्टिव कम्युनिकेशन हो पाएगा? टीचर तो अपनी पूरी जान से पढ़ा रही है, लेकिन बच्चे का ध्यान तो इधर उधर है स्टूडेंट का, ठीक है। तो क्या आप इस प्रकार की कम्युनिकेशन को इफेक्टिव कम्युनिकेशन कहेंगे? नहीं ना, क्योंकि इफेक्टिव कम्युनिकेशन के लिए इफेक्टिव लिसनिंग का होना भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। लिसनिंग का क्या मतलब है? ध्यान से दूसरे की बात को सुनना, ठीक है। तो आपने यहाँ पर देखा कि इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या होती है। तो फ्रेंड्स, एक बार मैं आपको बता देती हूँ शॉर्ट में। देखिए, इफेक्टिव कम्युनिकेशन में कंप्लीटनेस का होना ज़रूरी है, करेक्टनेस होना चाहिए, क्लैरिटी, कॉन्साइसनेस, अंडरस्टैंडिंग और इफेक्टिव लिसनिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन आपका तब होगा जब ये सारे पार्ट किसी भी कम्युनिकेशन में होंगे। चलिए देखते हैं कम्युनिकेशन के प्रकार। कम्युनिकेशन कितने प्रकार का होता है? तो बेसिकली जो कम्युनिकेशन है ये दो प्रकार का होता है, ठीक है। एक है आपका Verbal Communication और दूसरा होता है आपका Non Verbal Communication, ठीक है। तो देखते हैं Verbal Communication क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स, अक्सर यहाँ पर स्टूडेंट्स इस चीज़ में गलती कर जाते हैं। Verbal Communication का मतलब बच्चे ये समझ लेते हैं कि आप जो अपने मुँह से कुछ चीज़ बोल रहे हैं, ठीक है, आप कुछ चीज़ बोल रहे हैं वही आपकी Verbal Communication होगी, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं होता। Verbal Communication में आपका रिटन और ओरल, यानी कि ओरल का मतलब होता है आप अपने मुख के द्वारा कोई चीज़ को बोल रहे हैं, रिटन का मतलब कुछ लिख रहे हैं। तो आपको यहाँ पर ध्यान देना होगा, Verbal Communication में रिटन और ओरल कम्युनिकेशन, ये इन दोनों को शामिल किया जाता है, ठीक है। कैसे? क्योंकि Verbal Communication का जो मुख्य बात है वो ये है कि Verbal Communication के अंदर लैंग्वेज का यूज़ होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। Verbal Communication में कोई भी लैंग्वेज यूज़ होती है, लैंग्वेज में क्या वर्ड्स यूज़ होते हैं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर वर्ड्स यूज़ होंगे तो आप देख सकते हैं हम ओरल, हम जब कुछ चीज़ को बोल रहे हैं तो वहाँ पर भी हम वर्ड्स का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। रिटर्न, जब हम कुछ लिख रहे हैं तो यहाँ भी हम एक प्रकार की लैंग्वेज का यूज़ कर रहे हैं, लिख रहे हैं वर्ड्स को, ठीक है। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे कि Verbal Communication आपकी रिटर्न भी हो सकती है और ओरल भी हो सकती है, ठीक है। बेसिकली यहाँ पर लैंग्वेज का यूज किया जाता है, ठीक है। तो Verbal Communication का लैंग्वेज जो है ये एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। अब समझते हैं दूसरा प्रकार। तो एक हो गई हमारी Verbal Communication, जबकि दूसरा है हमारा Non Verbal Communication. तो Non Verbal Communication को आप समझिए। तो Non Verbal Communication काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए, Non Verbal Communication आपका वो होता है फ्रेंड्स जहां पर कोई भी वर्ड या लैंग्वेज का यूज नहीं किया जाता है, ठीक है। यहाँ पर हम ना तो कोई वर्ड का यूज करते हैं ना लैंग्वेज का यूज करते हैं अपनी बात को कहने के लिए। देख सकते हैं by the communicator to convey the message, अपनी बात को कहने के लिए हम यहाँ पर Non Verbal Communication में किसी भी प्रकार के वर्ड या लैंग्वेज का यूज नहीं करते हैं। तो फिर हम यूज क्या करते हैं? तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं Non Verbal Communication में बेसिकली आपका एटीट्यूड जो होता है, आपका एक्शन जो होता है, आपकी अपीयरेंस जो होती है, ठीक है, ये इनडायरेक्टली सामने वाले को बहुत कुछ कह जाती है, ठीक है, बहुत कुछ कम्युनिकेट कर जाती है। तो ये इनडायरेक्टली कम्युनिकेशन होता है। यहाँ पर ना तो हमने कोई लैंग्वेज यूज़ की ना ही कोई वर्ड यूज़ किया। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ कि कैसे होता है। देखिए तो अपीयरेंस का क्या मतलब है, हम इस वर्ड को लेते हैं। सपोज कीजिए फ्रेंड्स आप, आ, आपका इंटरव्यू है, ठीक है, आप इंटरव्यू देने गए कहीं, तो जब आप इंटरव्यू दे रहे थे, ठीक है, तो सामने जो काफ़ी सारी फैकल्टी बैठी हुई थी जो आपका इंटरव्यू ले रही थी, ठीक है, तो सबसे पहले जब आप वहाँ पर जाकर बैठे, आपने अपने मुख से एक वर्ड भी नहीं बोला, ठीक है, कोई बातचीत नहीं हुई है, लेकिन आपकी जो पर्सनैलिटी है उसने ही बहुत कुछ कह दिया होता है फैकल्टी मेंबर को। I hope कि आप समझ रहे होंगे कैसे आपकी जो वेशभूषा है, समझ रहे हैं आप जिस तरीके के कपड़े पहन कर गए हैं, ठीक है, सबकी अपनी अपनी चॉइस होती है, तो और आप जिस तरीके से बैठते हैं वहां पर जाकर, जिस तरीके से आपका एक्शन होता है, ठीक है, वो इनडायरेक्टली बहुत कुछ कह जाती है सामने वाले इंसान को। तो ये आपका Non Verbal Communication में आता है, आपका एटीट्यूड, आपका अपीयरेंस। अपीयरेंस का मतलब आप किस तरीके से अपने आप को अपीयर मतलब दिखाते हैं लोगों को, ठीक है, कैसी वेशभूषा पहनते हैं, ठीक है। देखिए इंटरव्यू के लिए एक फॉर्मल ड्रेस होती है, ठीक है, तो उस फॉर्मल ड्रेस को कैरी करना बहुत ज़रूरी होता है। ऐसा नहीं है कि बहुत चड़क भड़क के कपड़े आप पहनकर चले जाएं तो वो एक गलत इंप्रेशन होगा ना। तो उसने एक आपके, आपके बारे में बता दिया कि आपका क्या एटीट्यूड है, क्या बिहेवियर होगा सामने वाले को, इनडायरेक्टली उसने बता दिया, ठीक है। लेकिन अगर आप थोड़ा लाइट कलर का, ठीक है, जो भी एक फॉर्मल वेशभूषा होती है इंटरव्यू के लिए, आप उसको पहनकर जाते हैं तो आपका जो अपीयरेंस है वो सामने वाले को बहुत कुछ कह देता है, ठीक है। तो Non Verbal Communication जो है आपका, ये भी कई प्रकार का होता है। तो चलिए देखते हैं। देखिए various types of Non Verbal Communication. तो Non Verbal Communication के भी आपके, अ, चार प्रकार होते हैं, ठीक है। देखिए Non Verbal Communication में क्या आता है, सबसे पहले आती है आपकी बॉडी लैंग्वेज, ठीक है। आप इंटरव्यू में गए तो आपकी क्या बॉडी लैंग्वेज है, आप ऐसे झुक कर बैठे हैं, एकदम एकदम सीना तान कर सीधे बैठे हुए हैं, ठीक है, तो ये भी तो बहुत कुछ कहता है ना सामने वाले की पर्सनैलिटी के बारे में। तो फ्रेंड्स आपकी जो बॉडी लैंग्वेज है, इसका जो बॉडी, बॉडी का अध्ययन करना, ये क्या कहलाता है, आप देख सकते हैं काइनेसिक्स, ठीक है। तो ये आपका बॉडी लैंग्वेज से ही रिलेटेड है। अगर आपसे ये वर्ड पूछ लिया जाए कि ये किससे रिलेटेड है, तो ये आपका बॉडी लैंग्वेज से रिलेटेड है, ठीक है। तो Non Verbal Communication में क्या आ जाएगा, बॉडी लैंग्वेज आपका आएगा। दूसरा डिस्टेंस, ठीक है, डिस्टेंस कैसे, देखिए डिस्टेंस की जो अध्ययन होता है उसको प्रॉक्सेमिक्स बोलते हैं, तो इस वर्ड को भी आप याद रखना कि ये डिस्टेंस से रिलेटेड है। तो डिस्टेंस से कैसे, देखिए जब आपका कोई बहुत ही क्लोज फ्रेंड होता है, ठीक है, तो आप उससे कितना डिस्टेंस बनाते हैं? क्या आप ऐसा होता है कि आपका बहुत क्लोज फ्रेंड आया हुआ है और आप उससे इतना डिस्टेंस बनाकर बैठे हैं, काफ़ी दूर हैं? ऐसा तो नहीं होता ना। तो अगर आपका क्लोज फ्रेंड है तो आप उसके बहुत पास जाकर बैठ जाएंगे, ठीक है। अगर आपसे कोई बड़ा व्यक्ति है तो आप उससे एक डिस्टेंस मेंटेन करेंगे, ठीक है। बड़े व्यक्ति से आप डिस्टेंस मेंटेन करते हैं, थोड़ा उससे दूर बैठना होता है, किस लिए? उसकी रिस्पेक्ट में, ठीक है। ये एक बिहेवियर की चीज़ें होती हैं जो व्यक्ति को खुद ही अंडरस्टूड करनी होती हैं, ठीक है। आपका कोई प्रोफेसर है तो आप उससे भी थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करेंगे, आपका कोई क्लोज है उसके पास बैठेंगे। तो ये, ये, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, ये आपकी Non Verbal Communication में आती हैं, ठीक है। तीसरा है आपका वॉइस। देखिए वॉइस का अध्ययन क्या कहलाता है, पैरा लैंग्वेज। तो आप इन वर्ड्स को याद रखना कि कौन किससे रिलेटेड है, ठीक है। तो वॉइस किस तरीके से, देखिए आपका कोई फ्रेंड है तो आप उससे किसी भी टोन में बात कर सकते हैं वॉइस में, ठीक है, किसी भी टोन में आप उससे बात करेंगे। आपसे कोई बड़ा है तो आप उससे थोड़ी सी धीमी आवाज़ में रिस्पेक्टिवली, ठीक है, सम्मान के साथ आप उससे बात करेंगे। तो ये जो आपका टोन है, वॉइस में क्या आता है, आपका टोन, आप किस लहजे में बात कर रहे हैं सामने वाले से, आपका पिच क्या है, ठीक है। जैसे कि पिच का क्या मतलब होता है कि अगर आपका कोई क्लोज फ्रेंड है तो आप उससे बहुत तेज़ आवाज़ में बात कर सकते हैं, आपसे कोई बड़ा है रिस्पेक्ट, ठीक है, आपसे कोई बड़ा है तो आप उससे थोड़ी सी धीमी आवाज़ में बात करेंगे उसका रिस्पेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो आपने देखा कि यहाँ पर जो टोन है, पिच है, आ, यानी कि आपकी वॉइस भी काफ़ी कुछ कह देती है इनडायरेक्टली आपके बारे में। तो ये किस में आएगा, वॉइस Non Verbal Communication में आता है। चौथा है आपका टच। टच जो है आपका हैप्टिक्स, टच के जो अध्ययन है उसको बोलते हैं हैप्टिक्स। तो हैप्टिक्स वर्ड किससे रिलेटेड है, ये आपका टच से रिलेटेड है। तो फ्रेंड्स टच भी आपका का-, एक Non Verbal Communication का ही पार्ट होता है। तो यहाँ पर हमने वेरियस टाइप्स देखे, बहुत सारे प्रकार देखे Non Verbal Communication के, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने कम्युनिकेशन के प्रकार देखे, कम्युनिकेशन के हमने यहाँ पर दो प्रकार आपके देखे, Verbal Communication और Non Verbal Communication. इन प्रकार के अलावा कम्युनिकेशन आपका और भी प्रकार का होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं अपवर्ड कम्युनिकेशन आपका होता है, डाउनवर्ड कम्युनिकेशन क्या होता है, ठीक है। इसके बाद एक होता है आपका हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन, डायगोनल कम्युनिकेशन, ठीक है। एक होता है आपका इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन और एक होता है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। यहां से आपके एग्जाम में काफी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन और इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। तो फ्रेंड्स इसको हम अपनी नेक्स्ट क्लास में जो है कवर करेंगे। और आप अगर हमारी क्लास को Paper 1 को आप पूरा कवर करना चाहते हैं बहुत ही अच्छे से प्रॉपर वे में, ठीक है, हर टॉपिक को आप अच्छे से कवर करना चाहते हैं तो आप हमारा कोर्स परचेज कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि Paper 1 के लिए सिर्फ आपको दो सौ निन्यानवे रुपये पे करने हैं और आपको एक ऑर्गेनाइज कोर्स, ठीक है, हर टॉपिक की क्लास बहुत ही अच्छे से और दो महीने के अंदर आपके एग्जाम से पहले आपको पूरी करके दी जाएगी, ठीक है। Paper 2 अगर आपका पॉलिटिकल Science है तो आप Paper 2 का भी कोर्स यहाँ से जरूर परचेज करें, ठीक है, पॉलिटिकल Science के लिए। तो सीट लिमिटेड है, सीट इससे पहले खत्म हो जाए, आप हमें जरूर संपर्क करें इस नंबर पर, ठीक है। आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं इस नंबर पर, आप डायरेक्ट कॉल कीजिए, डायरेक्ट मैसेज कीजिए, व्हाट्सएप मैसेज, या आप टेलीग्राम पर जाकर भी हमें मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। जीमेल भी आप हमें कर सकते हैं, NETJRFMIND at the Gmail dot com पर। और फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर किया करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much friends.